Hey students, welcome to our new session. Last session में हमने देखा था creating windowed programs using frame class, right. इस सेशन में हम लोग देखेंगे creating windowed programs using applets. हम लोग एप्लेट्स लेके कैसे एक विंडो प्रिपेयर कर सकते हैं, राइट। चलिए पहले देख लेते हैं इसको, उसका राइटिंग सिंटैक्स कैसे होता है, राइट। ये है उसका writing syntax. As compare to our previous session, जब हमने फ्रेम के साथ लिखा था, यहाँ पे हमने क्या लिया था, यहाँ पे class my frame extends frame. अब अगर हम लोग एपलेट ले रहे हैं ना, तो उसका क्लास एक्सटेंड करना होगा। सो, अब कैसे लिखेंगे हम लोग, class my applet extends applet. अब ये क्लास हम लोग क्या करेंगे, इनहेरिट करेंगे। अब देखिए यहाँ पे अगर एपलेट है तो यहाँ पे मेन फंक्शन नहीं आएगा, राइट। एपलेट के जो इनबिल्ट फंक्शंस है वो हमें यहाँ पे लेने होंगे। सो प्रोग्राम जब भी हम रन करेंगे तो विदाउट मेन का रन करना होगा। तो अगर मेन नहीं है तो एपलेट्स क्या सपोर्ट करते हैं, इनिट, that means initialisation. तो ये कोड का इनिशियलाइजेशन जो भी करना है यहाँ से शुरू करना होगा। तो मेन की जगह क्या लिखेंगे हम, पब्लिक वॉइड इनिट, राइट। ये चेंज होगा एक मेजर और एपलेट क्लास यूज करेंगे, ओके। अब जैसे हमने पैकेज यूज किया था वहाँ पे फ्रेम में, वैसे ही एपलेट में भी आएगा, right. A frame in an applet is created by extending a normal class. कौन सा वाला normal class? My applet with built-in class. कौन सा वाला क्लास है? एपलेट का। कौन सा पैकेज में से आ रहा है ये? Java dot applet dot applet. अब ये दोनों में फर्क है क्योंकि यहाँ पे स्मॉल ए है यानी कि ये पैकेज हो गया, यहाँ पे कैपिटल ए है इसका मतलब ये क्लास हो गया। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, क्लास को एक्सटेंड कर रहे हैं ना, तो ये क्लास हो जाएगा, ये एक पैकेज हो जाएगा और ये भी एक पैकेज हो जाएगा। मतलब जावा फोल्डर के अंदर एपलेट नाम का एक फोल्डर है, उसके अंदर applet with starting with capital A class name है, ओके। तो चलिए let's see how to create a windowed program using applet. अब एपलेट्स यूज करके हम लोग एक विंडोड प्रोग्राम कैसे बना सकते हैं वो देखते हैं। चलिए मैं स्विच कर लेता हूँ। सी यहाँ पे मैंने स्टेटमेंट लिख रखा है, write program to demonstrate frame using applets. अब हमें क्या करना है, एपलेट्स का यूज करना है। तो पहले पैकेज क्या लगेगा हमें, import java dot A W T dot star, right. तो ये पैकेज हमने क्या किया, इंपोर्ट कर लिया। दूसरा एपलेट के लिए क्या लगेगा, जावा डॉट एपलेट, ये हो गया पैकेज डॉट क्लास नेम, कौन सा एपलेट लेना है। अब थोड़ा सा यहाँ पे चेंज आता है। चेंज क्या आएगा, आपको बताना पड़ेगा कि आप एपलेट यूज़ कर रहे हैं थ्रू पैकेज, तो आपने बता दिया, लेकिन प्रोग्रामेटिकली उसको डिफाइन करना होगा। तो डिफाइन करने के लिए ना हम डॉक्यूमेंटेशन यूज़ करेंगे। ये होता है डॉक्यूमेंटेशन स्टार्ट और एंडिंग इसका उल्टा होता है, मैं दिखाऊंगा आपको। और उसके लिए हमें एक एपलेट का टैग लिखना होता है, जैसे कि एच टी एम एल में लिखते हैं हम लोग, तो ऐसे लिखेंगे हम लोग एपलेट, मतलब ये टैग स्टार्ट हो गया। कोड क्या लिखना है, कहाँ से लेंगे, जो हमारा फाइल का नाम होगा। क्या होगा फाइल का नेम, माई एपलेट, ये हमारा फाइल का नाम है। अब उसको मालूम पड़ गया कि कौन सा जावा फाइल रेफर करना है। अब फ्रेम का साइज डिफाइन करना है, विड्थ कितना लेंगे, 500, राइट, एंड हाइट वो भी 500। ये हो गया height and width of our applet. अब ये क्लोज कर देते हैं, राइट। अभी तक हमने एपलेट का टैग क्लोज नहीं किया है, तो नेक्स्ट लाइन पे एपलेट का टैग भी क्लोज कर दिया। अब डॉक्यूमेंटेशन भी क्लोज कर देंगे, राइट। ये हो गया एपलेट डिक्लेरेशन, मतलब जो फ्रंट एंड पे दिखेगा हमें उसको क्या करना है, हमें यहाँ से 500 एज विड्थ और यहाँ से 500 एज हाइट। अब ये तो हो गए फ्रंट एंड दिखने के लिए। अंदर जो प्रिंट करना है फ्रेम के अंदर, उसको बोलना पड़ेगा ना कि जावा का कोड ये है, तो माई एपलेट से वो कोड इन्वोक कर लेगा। अब चलिए कोड लिखते हैं, पब्लिक क्लास माई एपलेट, कौन सा क्लास एक्सटेंड करेगा, एपलेट वाला, ओके। अब मेन नहीं आएगा यहाँ पे, क्या आएगा, इनिट मेथड आएगा। एक टेक्स्ट वहाँ पे ले लेते हैं, तो सी की एम्प्टी फ्रेम ना आए तो लेबल लेते हैं, label L equal to new label, right. अब लेबल को कुछ अंदर टेक्स्ट देते हैं, this is a demo program using applets. ये क्या किया हमने, टेक्स्ट दे दिया। अब ये तो कंपोनेंट हो जाएगा, कंपोनेंट को कहाँ पे स्टोर करते हैं, कंटेनर में। तो कंटेनर का कौन सा मेथड है, ऐड। ऐड लिखना पड़ेगा, कौन सा ऑब्जेक्ट ऐड करना है उसको बोलेंगे एल, लेबल का एल, तो ये ऑब्जेक्ट ऐड हो गया वहाँ पे, राइट। चलिए मैं इसको अब सेव कर लेता हूँ। ये हो गया सेव। अब क्या करेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट पे जाके इसको एग्जीक्यूट करेंगे। चलिए अब एग्जीक्यूट करने का मेथड क्या है, Java C file name, file name क्या है, माई एपलेट डॉट जावा। ये देखिए कोड कंपाइल हो गया। अब क्या करना है, कोड को एग्जीक्यूट करना है। एग्जीक्यूट करने के लिए अगर आप एपलेट यूज़ कर रहे हैं ना तो उसका थोड़ा सा एग्जीक्यूशन मेथड अलग से होता है, उसको हम अलग क्लास यूज़ करेंगे। हम यूज़ करेंगे applet viewer, A double P L E T V I E W E R, एक साथ ही लिखना है आपको। फिर स्पेस देंगे, फाइल नेम डॉट जावा देना है एग्जीक्यूशन के टाइम। देखिए मैं पूरी तरह से पढ़ के दिखाता हूँ आपको। एपलेट व्यूअर स्पेस फाइल का नाम है माई एपलेट डॉट जावा। अब मैं एंटर प्रेस करता हूँ, ये देखिए हमें क्या मिलेगा यहाँ पे, हमारा विंडो आ जाएगा। क्या था हमारा विंडो, 500 बाय 500 का हाइट एंड विड्थ, तो यहाँ पे आ रहा है ये। हमने एक मैसेज दिया था, this is a demo program using applets, ये एक सिंपल लेबल था, राइट। तो ये लेबल, लेबल यहाँ पे हमको दिख रहा है। ये देखिए कॉर्नर पे जब मैं लेता हूँ ना तो ये हाइट और विड्थ और रिसाइजिंग कॉर्नर्स दोनों भी दिखा रहा है, मतलब मैं चेंज कर सकता हूँ ना इसका हाइट एंड विड्थ, तो इसको बोलते हैं रिसाइजिंग। रिसाइजिंग अगर होगा तो उसको क्या कहेंगे हम, it is a frame, right. ये होता है टाइटल बार, ये अंदर वाला है मेन्यू, ये होता है स्टेटस बार। ये कुछ भी नहीं होगा तो उसको हम क्या कहेंगे, पैनल। अगर ये सब है उसके अंदर तो उसका हम कहते हैं फ्रेम। अब एपलेट्स डायरेक्टली सपोर्ट करता है, इसको विंडोज़ क्लोजिंग की मेथड की ज़रूरत नहीं होती। ये देखिए मैं यहाँ पे क्लोज कर रहा हूँ, साथ में मैं आपको ये वाला विंडो भी सामने रखता हूँ। तो जब मैं ये क्लोज करूँगा तो देखिए प्रोग्राम यहाँ से एग्जिट हो गया और नई लाइन को आ गया, राइट। समझ में आ रहा है ये? Good. So what we are doing here is, हम लोग एपलेट से भी देखा, लास्ट सेशन में हमने फ्रेम यूज़ करके देखा, दोनों मेथड से आप लोग लिख सकते हैं, राइट। तो most convenient way to create a windowed program is by using frame. Okay, so in next session we will see what are the different AWT controls. हम लोग देखेंगे what are buttons, labels, text box, text area, combo buttons, radio buttons, etcetera etcetera, right. बहुत सारे कंट्रोल्स हैं, हम लोग one by one next session में देखेंगे।